Hello दोस्तों नमस्कार, मैं हूं आपका दोस्त दुर्गा। दोस्तों आपका अपने यूट्यूब चैनल NAYA JAANKARI में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों इस वीडियो को पूरा देखिएगा क्योंकि मैं आपका सबसे बड़ा टेंशन वाला काम अपने कंप्यूटर को फॉर्मेट मारना और बीच में दोस्तों अटक जाना, ठीक है, उसका सोल्यूशन मैं आपको बताने वाला हूँ। जैसे कि दोस्तों आप थंबनेल में देख ही चुके होंगे, यदि आप खुद से अपना पीसी अपने लैपटॉप को फॉर्मेट मारते हैं और अटक जाता है बीच में, तो दोस्तों आप फिर आपको सोचता नहीं कि आप क्या किया जाए, ठीक है। तो उस समय में दोस्तों आप ये वीडियो देखिए, यदि आपका सेम प्रॉब्लम आता है दोस्तों तो आप इस वीडियो के माध्यम से सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। वो भी दोस्तों अपने मोबाइल से आप जो है Windows 7 को अपने पेन ड्राइव में इंस्टॉल करके फ्लेक्सिबल बना करके दोस्तों फॉर्मेट मार सकते हैं अपने सिस्टम को। देखिए दोस्तों सबसे पहले मैं आपको क्या प्रॉब्लम आता है फॉर्मेट करते समय हमारे पीसी को, वो मैं आपको दिखाता हूँ। उसके बाद दोस्तों कैसे उसको सॉल्व करें वो मैं आपको बताऊँगा। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों प्रॉब्लम मैं पहले आपको बताता हूँ। देखिए हम यदि पेन ड्राइव से फ्लैश बना करके फॉर्मेट मारते हैं Windows 7 मैं इसमें डालने का प्रयास कर रहा हूँ, लेकिन मेरा पीसी में Windows 7 इंस्टॉल नहीं हो रहा है, ठीक है, जो कि MBR और दोस्तों EFI वाला प्रॉब्लम आ रहा है। यानी कि दोस्तों ज़्यादा पार्टीशन होने से हमारा पीसी में ऐसी प्रॉब्लम आता है, तो उसको कैसे सॉल्व कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे दोस्तों I agree में करके नेक्स्ट पे क्लिक किए, फिर दोस्तों सेकंड नंबर में कस्टम में जाना है, फर्स्ट में अपग्रेड का है। देखिए यहाँ पे दोस्तों जो है नेक्स्ट का ऑप्शन नहीं आ रहा है, ठीक है, इसको डिलीट करते हैं पार्टीशन को। फिर भी यहाँ पे हमारा जो है एक एरर मैसेज आता है, उसमें क्लिक करते हैं दोस्तों, तो देखिए कैसा मैसेज आ रहा है इसमें, Windows can not be installed to this disk, this selected disk has an MBR partition table, ठीक है, ऑन EFI systems, यानी कि EFI system करो, उसके बाद आप फॉर्मेट मार सकते हो। तो, तो इसका सॉल्यूशन दोस्तों मैं आपको बताने वाला हूँ इस वीडियो के माध्यम से। सबसे पहले देखिए आपके मोबाइल हैंडसेट में फ्री स्पेस रहना चाहिए, उसमें दोस्तों ISO file Windows 7, Windows 8, Windows 10 जो भी आप डालना चाहते हैं अपने सिस्टम में उसका ISO file होना चाहिए। और OTG cable से पेन ड्राइव को स्विच कीजिए दोस्तों, ठीक है, आपके मोबाइल में। उसके बाद चलिए हम अपने मोबाइल के हैंडसेट में चलते हैं। वहाँ पे प्ले स्टोर में आपको एक एप्लीकेशन चाहिए जो कि इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में भी उपलब्ध है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे प्ले स्टोर में हमें एक एप्लीकेशन चाहिएगा, या फिर आप डिस्क्रिप्शन में जाएंगे तो मिल जाएगा आपको Vintoy करके। तो यहाँ पे चलिए पहले उसको इंस्टॉल कर लेते हैं। मेरा मोबाइल पे पहले से इंस्टॉल है तो यहाँ पे ओपन दिखाएगा, ठीक है, उसको ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए इसमें काम करने के लिए ऊपर में देखिए राइट साइड में कॉइन चाहिए, कम से कम दो कॉइन। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे देखिए MBR और GPT है, तो MBR में ही इसको रहने देते हैं। उसके बाद यहाँ पे अनसेलेक्टेड नहीं है तो अनसेलेक्टेड करना है, सॉरी सेलेक्टेड करना है। उसके बाद इंस्टॉल में क्लिक करना है दोस्तों, ठीक है। इंस्टॉल में क्लिक करने के लिए हमें एक कॉइन चाहिए, तो गेट मोर कॉइन में करेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ देखिए नो एड्स लिखा हुआ है, एड्स लिखा हुआ है, एड्स में क्लिक करेंगे दोस्तों तो उसके बाद एक विज्ञापन आएगा, उसके बाद हमारा कॉइन बढ़ जाएगा। आप चाहें तो रिचार्ज भी कर सकते हैं, तो आपको रिचार्ज करने की कोई ज़रूरत नहीं है, ऐसे कर सकते हैं। फिर इंस्टॉल में क्लिक करेंगे, फिर ओके में क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे देखिए आपका OTG cable दोस्तों इन होना चाहिए मोबाइल में पेन ड्राइव सहित, ठीक है। और आपका जो है Windows 7 या Windows 8 10 जो भी है आपके जो मोबाइल में स्विच होना चाहिए ओटीजी केबल के माध्यम से। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए आपके मोबाइल को फुल चार्जिंग भी होना चाहिए क्योंकि ये बहुत समय लेता है। इंस्टॉल होने के बाद दोस्तों नीचे में देखिए कॉपी का है, एक लोगो दिया हुआ है, इसमें क्लिक करेंगे। उसके बाद प्लस के बटन में प्लस के बटन में दोस्तों हमें क्लिक करना है, ठीक है। प्लस वाले बटन में क्लिक करेंगे, फिर से हमें इसके लिए कॉइन चाहिए। तो कॉइन दोस्तों जो है यूट्यूब वाला जो लोगो है उसमें क्लिक करेंगे तो कुछ कुछ विज्ञापन यहाँ पे आपको दिखाई देंगे। तो उसको पूरा आपको देखना है, तभी आपके जो है अकाउंट में कॉइन आएगा, तभी आप काम कर सकते हैं, ठीक है। थोड़ा देख लीजिए, उसके बाद स्किप का बटन आएगा तो आपको स्किप कर देना है। यहाँ पे इसको देखेंगे पंद्रह सेकेंड, चौबीस सेकेंड, बीस सेकेंड का जो विज्ञापन आता है दोस्तों उसको देखना पड़ेगा, फिर आपको कॉइन मिलेगा। ऐसा करके आप अपना काम निकाल सकते हैं, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे हमारा जो है विज्ञापन चार सेकंड लेफ्ट है, टू सेकंड वन हो गया, ठीक है। उसके बाद स्किप कर देने से वन कॉइन जुड़ गया, एक कॉइन दोस्तों हमें और चाहिए, ठीक है। तो गेट मोर करके फिर से एक विज्ञापन चलेगा, तो इसको भी थोड़ा देख लेते हैं दोस्तों। ये इसको आप इस वीडियो को देख लेते हैं तो आपको कहीं भटकने की ज़रूरत नहीं है। आपके पीसी को घर में ही आप अपने मोबाइल के माध्यम से फॉर्मेट कर सकते हैं। मोबाइल में आप ओ टी जी केबल लगा के अपने पेन ड्राइव को फ्लैश बना सकते हैं। उसके बाद आप सिस्टम में स्विच करके फॉर्मेट मार सकते हैं अपने सिस्टम को, ठीक है। देखिए तो हमारा हमें अब दो कॉइन मिल गया होगा, विज्ञापन बंद होते ही दो कॉइन मिल मिल गया होगा, एक विज्ञापन में एक कॉइन, ठीक है। देखिए अब दोस्तों कॉपी वाला बटन में हमें क्लिक करना है, ठीक है। उसके बाद जो हमारा Windows का फाइल है सेवन का ISO file, उसको हमें ढूंढना है कहाँ पे रखे हैं, उसको सेलेक्ट करना है। तो चलिए देख लेते हैं। इसके लिए आपके मोबाइल में फ्री स्पेस भी होना ज़रूरी है, ठीक है। तो ये ये देखिए दोस्तों यहाँ पे Windows सेवन है जो प्रोफेशनल, उसको क्लिक किया। अब दोस्तों यहाँ पे प्रोसेसिंग होगा, उसको होने दीजिएगा, ये बहुत समय लेता है। ये कम से कम दोस्तों आपके जो है तीस चालीस मिनट भी समय ले लेता है, ठीक है। तो आप नेटवर्क मोड नेटवर्क मोड को बंद कर देंगे, यदि एरोप्लेन मोड कर देंगे तो आपका काम नहीं होगा, क्योंकि ये नेट भी लेता है थोड़ा बहुत। तो दोस्तों आपको नेटवर्क चालू रखना है, नेट चालू रखना है, ठीक है। देखिए यदि मैं नेट बंद कर दिया तो इस प्रकार से इंटरफेस दिखाई दे रहा है, तो नेट बंद नहीं करना है दोस्तों, ठीक है। तो चलिए दोस्तों एक बार फिर से सेलेक्ट कर लेते हैं, प्लस के बटन में क्लिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों जो Windows है उस वो वाला फाइल को फिर से ढूंढ लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मैं आपको बताने के लिए एक बार दोस्तों नेटवर्क बंद करके बताया, क्योंकि नेटवर्क बंद करेंगे तो आपको आपका जो है फाइल नहीं बनेगा। सेलेक्ट कर देते हैं। वो दोस्तों बीच में किसी का फ़ोन भी नहीं आना चाहिए। आप डी एन डी सर्विस, ठीक है, जो डी एन डी का ऑप्शन है do not disturb, उसको चालू कर सकते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों प्रोसेसिंग एक से लेकर हंड्रेड तक बढ़ेगा, तो आपको यहाँ पे इंतज़ार करना होगा, ठीक है। बीस से चालीस मिनट समय लेता है यहाँ पे। देखिए अभी एक परसेंट हुआ है, one point one zero zero one, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों मैं वीडियो को रोक रोक करके थोड़ा बना रहा हूँ आपको दिखाने के लिए। यहाँ पे लगभग आपको आधा घंटा समय ले देना पड़ेगा, ठीक है, तभी आपका जो है ये कंप्लीट होगा, ठीक है। अभी देखिए दोस्तों दो परसेंट हुआ है, फिर उसको कुछ देर बाद देखते हैं तो यहाँ पे हो जाता है, देखिए, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पे थोड़ा समय को फॉरवर्ड कर देते हैं। देखिए तेईस परसेंट हो गया दोस्तों, टू थ्री पॉइंट टू फोर, ठीक है। तो ये पूरा हंड्रेड परसेंट होना है तभी आपका जो है फाइल फ्लैश बनेगा। देखिए दोस्तों ट्वेंटी नाइन परसेंट हो गया है। तो इसको, इसके लिए हमें मोबाइल का जो है इनकमिंग और आउटगोइंग है दोस्तों वो बंद कर देना है, क्योंकि किसी का फ़ोन आता है तो दोस्तों ये अबार्ट हो जाता है। इस प्रकार से आप इस स्टेप, इस स्टेप्स को देखेंगे दोस्तों तो आपको कहीं नहीं जाना है, आपके पीसी को लेकर के जाना नहीं पड़ेगा, कोई दुकान ले जाना नहीं पड़ेगा, आप खुद अपने घर में ही फॉर्मेट मार सकते हैं अपने पीसी को, बिना पार्ट, बिना अलग से पार्टीशन का, बिना बैकअप का, आपके कोई भी डाटा लॉस नहीं होगा। बढ़िया आप पहले के जैसा फॉर्मेट मार सकते हैं। कोई सा भी Windows हो दोस्तों, Windows टेन हो, एट हो, ठीक है, सेवन हो, कोई सा भी हो आप डाल सकते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों हमारा जो परसेंटेज है जो फ्लैश का 81.84 हो गया है। चलिए थोड़ा वेट कर लेते हैं, 89 हो गया है। इस प्रकार से हमें देखते रहना है मोबाइल को, कुछ कहीं प्रॉब्लम तो नहीं आ रहा है करके। उसके बाद दोस्तों जो इसमें जो फ्लैश ड्राइव बनेगा उस, उसको सीधा लेकर के पीसी में हमें कनेक्ट करके हमें फॉर्मेट की जो प्रक्रिया है चालू कर देना है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए 98.01 हो गया है। बहुत ही जल्द हमारा जो है फ्लैश ड्राइव बनने वाला है। इस प्रकार से दोस्तों देखिए 99.02 और उसके बाद हमारा जो है फ्लैश ड्राइव बनने में कुछ ही सेकंड बचा है, ठीक है। देखिए दोस्तों यहाँ पे हमारा जो है फ्लैश ड्राइव बन चुका है। अब दोस्तों हम अपना फ्लैश ड्राइव को यानी कि पेन ड्राइव को निकाल लेते हैं, यहाँ से स्विच करके निकाल लेते हैं और चलते हैं हमारे कंप्यूटर स्क्रीन पर, क्योंकि हमें अब फॉर्मेट करना है, ठीक है। तो इस प्रकार से दोस्तों जो है फ्लैश ड्राइव आप बना सकते, फ्लैश बना सकते हैं आप अपने लैपटॉप को, सॉरी अपने पेन ड्राइव मोबाइल से अपने पेन ड्राइव को। उसके बाद जो पेन ड्राइव को फ्लैश बनाया है उसको पीसी में स्विच, स्विच कर देते हैं और सिस्टम को चालू करते हैं और बूट करना स्टार्ट कर देते हैं, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे जो है मैं पेन ड्राइव लगा दिया हूँ, जो हमारा फ्लैश मोबाइल से अभी अभी बनाया है उसको, और पीसी को ऑन कर देते हैं। पीसी को ऑन करने के बाद दोस्तों यहाँ पे जो है आपका बूट के लिए, ठीक है, मेरा में एफ़ टू दिया हुआ है, डेल या फिर एफ़ टू। तो मैं एफ़ टू को प्रेस करके, ठीक है, यहाँ पे जो बूट है उसको सेलेक्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पे सेलेक्ट बूट जाएंगे और जो है हमारा पेन ड्राइव है दोस्तों, ठीक है, उसमें क्लिक करेंगे। एच पी का पेन ड्राइव है, फ्लैश वाला है। तो यहाँ पे देखिए ऐसा आपका ऑप्शन आता है ऐसा करके, तो यहाँ पे इंटर कर देना है, ओके। फिर दोस्तों प्रेस एनी की ओके, और यहाँ पे भी ओके कर देना है आपको। तो देखिए दोस्तों इस प्रकार से इंटरफेस दिखाई देगा, ठीक है, वेंटॉय करके। तो आपको कुछ नहीं करना है, इंटर इंटर ही करते जाना है। यहाँ पे देखिए इस प्रकार से विंटॉय, उसमें भी दोस्तों आपको एक बार इंटर कर देना है, दो बार इंटर कर देना है। इंटर करेंगे तो यहाँ पे आपका जो है प्रोसेस चालू हो जाएगा। देखिए जो कि फॉर्मेटिंग का प्रोसेस यहाँ पे चालू हो रहा है। कोई दिक्कत नहीं है दोस्तों, बढ़िया आप जैसे पहले करते थे फॉर्मेट वैसे ही कर सकते हैं। इसमें भी मैं विंडोज़ सेवन का यहाँ पे Bootable बनाया हूँ। उसके बाद दोस्तों चलिए देखते हैं आगे बढ़ रहा है प्रोसेस। इतना प्रोसेस तो पुराना में भी हो रहा था, वहाँ पे नेक्स्ट का ऑप्शन आता है, इंस्टॉल का ऑप्शन आता है कि नहीं आता है, वो ज़रूरी है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए स्टार्टिंग Windows लिखा है, उसके बाद नेक्स्ट प्रोसेस क्या आता है वो देखते हैं। आपको यहाँ पे दोस्तों जल्दीबाजी नहीं करना है, बड़े आराम से ही ये सब होने देना है, ठीक है। तो स्टार्टिंग Windows थोड़ा समय यहाँ पे ले रहा है। खास करके दोस्तों इसमें आपको एक ओ टी जी केबल चाहिए और एक ISO file चाहिए, Windows सेवन का, एट का, टेन का, जो भी आप डालना चाहते हैं उसका ISO file आपकी हैंडसेट में होना चाहिए, पेन ड्राइव नहीं होना चाहिए, आपकी हैंडसेट मोबाइल में होनी चाहिए ताकि आप Bootable उसको बना सकें, ठीक है। तो यहाँ पे चलिए मेरा विंडो स्टार्ट हो रहा है। स्टार्टिंग में दोस्तों आपको जल्दीबाजी नहीं करनी है, बड़े आराम से होता है तो होने दीजिए, ठीक है। उसके बाद देखिए यहाँ पे नेक्स्ट करना है, नेक्स्ट के बाद इंस्टॉल नाउ में क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों जैसे कि आपको पता है यहाँ पे दो ऑप्शन आएगा, अपग्रेड्स और कस्टमाइज करके, ठीक है, कस्टम करके। तो हमें अपग्रेड नहीं करना है, कस्टम में जाना है, ठीक है। यहाँ पे I agree करना है, नेक्स्ट करना है। उसके बाद जैसे पिछले में करते हैं कस्टम, तो यहाँ पे देखिए दोस्तों हमारा नेक्स्ट के भी ऑप्शन है और यहाँ पे एरर वाला ऑप्शन नहीं है, ठीक है। तो जो ड्राइव को हमें फॉर्मेट मारना है दोस्तों उसको फॉर्मेट यहाँ से मार लेते हैं, डिलीट कर लेते हैं, ठीक है। देखिए यहाँ पे बहुत सारे हमारा जो है सब पार्टीशन को अभी दिखाया है और दिक्कत नहीं है। फिर दोस्तों पहले से फॉर्मेट मारे हैं इसलिए नेक्स्ट करते हैं।
उसके बाद देखिए जो नॉर्मल प्रोसेस होता है यहाँ पे हंड्रेड प्रोसेस का, उसके बाद सेकंड में भी हंड्रेड होता है, वो सब होगा दोस्तों। जितना भी आपका समय लगता है, पैंतीस मिनट चालीस मिनट पीसी के हिसाब से, वो यहाँ पे नॉर्मल होगा और पहले की जैसा आपका Windows Install हो जाएगा। तो इस प्रकार से दोस्तों आपका जो एरर वाला मैसेज था वो चला गया और जो रोग था वो भी हट गया है। तो आप दोस्तों जो है इस एप्लीकेशन की मदद से और इस वीडियो की मदद से आप अपने पीसी को घर में फॉर्मेट मार सकते हैं। आपको कहीं भी प्रॉब्लम होता है तो आप बेझिझक हमसे कमेंट करके वीडियो में पूछ सकते हैं, आपको आपके प्रश्नों का जवाब दिया जाएगा। और बड़े ही दोस्तों आसानी से आप अपने पीसी को फॉर्मेट मार सकते हैं। यहाँ पे जो नॉर्मल तरीका है दोस्तों उससे थोड़ा सा हट के है, लेकिन ये बहुत अच्छा ट्रिक है कि आप अपने पीसी को मार सकते हैं बिना डाटा लॉस किए। यदि दोस्तों आप ये उस तरीका में भी मार सकते हैं, डिस्क के माध्यम से भी मार सकते हैं, लेकिन आजकल डिस्क मिलता नहीं है और मिलता है दोस्तों तो आपको बहुत परेशानी होगी, आपका डिस्क चलता है कि नहीं चलता है वो सब चेक करना होगा। और आप कंप्यूटर दुकान में जाएंगे तो चार सौ से पाँच सौ रुपये आपके आपसे ले लिया जाएगा। तो आप दोस्तों जेन्युइन वीडियो जेन्युइन Windows डाल सकते हैं इसके माध्यम से, ठीक है, Vintoy के माध्यम से। वो एप्लीकेशन आपको प्ले स्टोर पे मिल जाएगा और इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा, ठीक है, बड़े आसानी से डाल सकते हैं। उसके बाद इंस्टॉल होने के बाद पूरा जो सॉफ्टवेयर है दोस्तों, जो बेसिक सॉफ्टवेयर्स हैं उसको भी डाल सकते हैं। यदि दोस्तों आपको शुरू से सीखना है फॉर्मेटिंग कैसे करते हैं अपने मोबाइल का, सॉरी अपने लैपटॉप का, अपने पीसी का, तो आप कमेंट करके पूछिएगा, मैं आपको एक वीडियो उपलब्ध करा दूंगा, बड़े आसानी से आप फॉर्मेट कर सकते हैं, ठीक है। तो ये वीडियो दोस्तों खास करके उन लोगों के लिए है जो घर में फॉर्मेट मारते हैं अपने Windows पीसी का, बार बार अपडेट करते हैं, Windows सेवन से एट नाइन टेन ऐसे डालते हैं, बार बार अपडेट करते हैं, उनके लिए है। क्योंकि कहीं कहीं बीच बीच में ऐसा होता है हम फॉर्मेट करके बीच में अटके रहते हैं और हमारा डास्क हमारे जो है डाटा का डर रहता है दोस्तों लॉस होने का, कहीं कहीं खो ना जाए करके, ठीक है। कभी कभी खोना भी पड़ सकता है, लेकिन इस विधि के माध्यम से आप अपना एक भी एक भी जेपीजी, एक भी छोटा सा डाटा बिना खोए आप अपना कंप्यूटर को बढ़िया सुरक्षित बना सकते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से दोस्तों आप अपना Windows को इंस्टॉल कर लेंगे। तो मिलते हैं दोस्तों नए वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।